भीषण गर्मी का तांडव देखने को मिल रहा है, जहां heat wave के कारण दो लोगों की मौत हो गई है। भीषण गर्मी का प्रकोप जारी है और heat wave ने दो लोगों की जान ली है। Bundi में लू लगने से दो मनरेगा श्रमिकों की मौत हो गई है। तलाई में खुदाई करने के बाद महिला श्रमिक की तबीयत बिगड़ी थी। एक शख्स का सड़क किनारे शव मिला है और दोनों मामलों में परिजनों ने गर्मी से मौत होने की रिपोर्ट दी है। तो Bundi में प्रचंड गर्मी का कहर है और दो लोगों की मौत हो गई है। एक शख्स का सड़क किनारे शव मिला और आपको बता दें कि इस पूरे मामले को लेकर परिजनों ने गर्मी से मौत की रिपोर्ट दी है। Bundi में लू लगने से दो मनरेगा श्रमिकों की मौत हुई है। तलाई में खुदाई करने के बाद महिला श्रमिक की तबीयत अचानक बिगड़ गई। एक शख्स का सड़क किनारे शव मिला। दोनों मामलों में परिजनों ने गर्मी से मौत होने की रिपोर्ट दी है। और इसी खबर पर ज्यादा जानकारी देंगे Bundi से संवाददाता सलीम अली हमारे साथ लाइव जुड़ रहे हैं। सलीम, यहाँ भीषण गर्मी का कहर देखने को मिल रहा है। लू की चपेट में आने से दो मनरेगा श्रमिकों की मौत की खबर मिल रही है। क्या है पूरी जानकारी, अपडेट क्या है इस पूरे मामले में?
बिल्कुल, मैं आपको बता दूं, Bundi के अंदर जो है भीषण गर्मी का जो है दौर जारी है। 45 डिग्री से अधिक का तापमान यहाँ हो चुका है। सड़क पर जो है आग जो है पसर रही है, सड़कों पर सन्नाटा पसरा हुआ है। लोग जो है घरों पर ही मौजूद है, लेकिन जो मनरेगा श्रमिक है उनका समय पर बदलाव नहीं किया गया है। सुबह 6 से दोपहर 2 बजे तक का जो समय दिया गया है, यहाँ पर मनरेगा जो श्रमिक है उनकी तबीयत खराब हो रही है। प्रशासन द्वारा इस ओर को ध्यान नहीं दिया गया है, जिसके चलते आज Bundi जिले का जो खेरूना गांव है, यहाँ पर एक 70 वर्षीय जो मनरेगा श्रमिक थी, उसकी अचानक से तबीयत खराब हुई, उसे अस्पताल ले जाया गया, जहां पर उसकी मौत हो गई। परिजनों का कहना है कि अचानक से जब वो मनरेगा श्रमिक तलाई की खुदाई कर रही थी तो उसे उल्टियां होने लगी, दस्त होने लगी, तो उसे अस्पताल में लेके पहुंचे तो वहां उसकी मौत हो गई। इसी प्रकार बसोली थाना क्षेत्र के यहाँ पर एक युवक की जो है यहाँ पर शव मिला है। उसके परिजनों का उनका कहना है कि युवक जो है कि लू के चपेट में आने के चलते जो है मौत हो गई है। दोनों ही मामलों में परिजनों का कहना है कि भीषण गर्मी की चपेट में आने से उनकी मौत हो गई है। पुलिस ने जिला अस्पताल में दोनों का शव रखवाया है। यहाँ पर जो है परिजनों की मौजूदगी में शव का पोस्टमार्टम करवाया गया है। पुलिस का कहना है कि परिजनों की जो रिपोर्ट दी है उस पर हमने जांच कर ली है। पोस्टमार्टम जो है रिपोर्ट आएगी उसके बाद ही इस और कुछ कहना होगा। जी
बिल्कुल सलीम, देखिए heat wave की चपेट में कई लोग आ रहे हैं और तबीयत लोगों की बिगड़ रही है। ऐसे में क्या कुछ इंतजाम किया गया यहाँ पर और साथ ही साथ लोग खुद से क्या उपाय कर रहे हैं इस भीषण गर्मी में राहत के लिए?
बिल्कुल, प्रशासन हो चाहे मौसम विभाग हो, लगातार जो है भीषण गर्मी को लेकर समय समय पर चेता रहा है, चेतावनी भी जारी कर रहा है। शहर में लगातार जो है जगह जगह पर जो है पानी की तमाम व्यवस्था की गई है। लोग जो है तरह तरह के जतन कर रहे हैं। जो पेय पदार्थों की दुकानें हैं वहां पर जो है लोगों की भीड़ देखी जा सकती है। तमाम वो जतन किए जा रहे हैं, लेकिन आसमान से जो गर्मी का कहर है वो थमने का नाम नहीं ले रहा है। जो लोग बाहर निकल रहे हैं वो तुरंत जो है लू की चपेट में आ रहे हैं। उसी कारण से जो है घटनाएं सामने आई है। प्रशासन का कहना है, मौसम विभाग का कहना है कि जो दोपहर का वक्त होता है उसमें जो है बाहर जाने से बचे ताकि वो इस प्रकार की जो लू है गर्मी की चपेट में ना आए।
जी
जी।
ठीक है सलीम, बहुत बहुत शुक्रिया इन तमाम जानकारियों के लिए।